नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ग्रामीण विकास की इस चौथी कक्षा में। मित्रों, यह ग्रामीण विकास की चौथी कक्षा है। अगर आपने तीनों कक्षाएँ नहीं देखी है जा कर के देख लीजिए, प्लेलिस्ट बना हुआ है ग्रामीण विकास का, आप उसे देखते रहिए। यह एक बहुत छोटा वीडियो होगा। इसके बाद जैसे कि किसान क्रेडिट कार्ड योजना मैं यहाँ पे पढ़ाऊँगा और भूधारण पद्धतियों के बारे में बताऊंगा, किस तरीके से अंग्रेज़ों ने हमारे भूमि पर अधिकार किया और हमसे, हमारे ही भूमि पर अधिकार किया और हमसे ही कर ले रहे थे, और वो भी कर बहुत थोड़ा बहुत नहीं, एक बटा दो से ऊपर कर हमसे ले लिया जा रहा था। उसके बारे में हम बात करेंगे। और आपसे एक निवेदन करना चाहेंगे। निवेदन यही है कि अगर आप चैनल पे पहली बार आते हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ये जो ग्रामीण परिवेश की कक्षा है, डिजिटल बोर्ड न होने की दशा में ये मैं थोड़ा सा लिख के पढ़ाने में थोड़ा सा असमर्थता व्यक्त हो रही है। जैसे अब ये है किसान क्रेडिट कार्ड योजना, अब एक एक वीडियो में एक योजना बताना बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, ठीक है। तो कोशिश करूंगा आगे से मैं पीडीएफ वाली वीडियो, मोबाइल से जो पीडीएफ वाली वीडियो बनता है, एक उसका मैं पीपीटी बनाऊंगा। पीपीटी बनाने के बाद एक दिन में पीडीएफ मतलब कि पूरे उत्तर प्रदेश की योजनाओं का एक वीडियो जाएगा जो 50 से 60 मिनट की होगी। उसी एक एक वीडियो में आप उत्तर प्रदेश की समस्त योजनाएं प्राप्त कर लेंगे और उसे आप नोट्स के रूप में रख लीजिएगा, ठीक है। अभी डिजिटल डिजिटल बोर्ड होता तो पीपीटी यहीं पे लगा के बता देता, लेकिन ना होने की दशा में आपको जो है मैं दूंगा, ठीक है। उसे जो है मैं टाइप करके पीपीटी बना के अच्छे से दे दूंगा। जो नॉर्मल देखिए किताबों में क्या होता है, किताबों में आप पढ़ते हैं तो थोड़ा सा विस्तृत रूप में लिखा होता है, समझने में दिक्कत होती है और ज़्यादातर वर्तमान के समय में बच्चे जो है मोबाइल से पढ़ना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो जो चीज़ें आपको मैं बोलूँगा, आप देखेंगे फिर लिखेंगे तो उससे ज़्यादा ज़्यादा जानकारी होती है, याद होने की संभावना जो प्रायिकता याद होने की रहती है वो बढ़ जाती है, ठीक है। चलिए, उत्तर प्रदेश की एक महत्वपूर्ण योजना है, उत्तर प्रदेश की है, उत्तर प्रदेश की एक महत्वपूर्ण योजना है केसीसी। भैया आपने नाम सुना होगा, किसान क्रेडिट कार्ड योजना। ये आप अपने बाबा जी जब आपके किसान क्रेडिट कार्ड योजना पे लोन लेते थे, किसान क्रेडिट कार्ड पे किसी वजह से, तो आप उसे जानिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना होता क्या है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे गए हैं, तो जानकारी रखिएगा, ठीक है। चलिए, किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो आपसे सबसे बड़ा क्वेश्चन यही पूछा जाता है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो इस योजना का प्रारंभ भैया उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ अट्ठानवे में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इस योजना का हकदार कौन होता है? सभी किसान इस योजना के हकदार नहीं होते हैं। इसमें एक प्रायोरिटी लगाई गई है, यहाँ पे लिखा गया है न्यूनतम ऋण प्राप्ति का हकदार। सब किसान इसका हकदार नहीं होता है। आपके पास खेत कितना है कितना है ये मायने नहीं रखता है। आपके पास दो धुर खेत है, तीन धुर खेत है, एक बिस्सा खेत है, चार बिस्सा खेत है, ये मायने नहीं रखता है। आपके जो मायने रखता है वो आपकी प्रोडक्टिविटी मायने रखता है, आपने उत्पाद कितना किया है। अगर आपने पाँच हज़ार रुपये पाँच हज़ार रुपये या इससे ज़्यादा का उत्पाद एक फसली वर्ष में, एक फसली वर्ष में उत्पन्न कर दिया तो आप ऋण के हकदार हैं, ठीक है। आप छोटे किसान हैं, बड़े किसान हैं, सीमांत जोत के किसान हैं, कभी वीडियो बताऊंगा कि सीमांत खेत किसे कहते हैं, बड़े मध्यम खेत किसे कहते हैं, उसके बारे में वीडियो जाएगा। तो अभी यहाँ पे देखिएगा, आपके पास कितना खेत है मायने नहीं रखता है, लेकिन आप जो है पाँच हज़ार से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं ये मायने रखता है। अगर पाँच हज़ार से ज़्यादा कर रहे हैं तो आप जो है किसान क्रेडिट कार्ड योजना से लोन ले सकते हैं, ठीक है। या जो लोन होता है यह जो कहा जाता है ब्याज फ्री होता है, प्रथम 12 महीने तक ब्याज नहीं लगता है किसान क्रेडिट कार्ड पे। 12 महीने के भीतर अगर आप भुगतान नहीं करते हैं, क्योंकि एक फसली वर्ष 12 महीने का होता है, ठीक है। फसली वर्ष कब से कब तक शुरू होता है? एक जुलाई से, एक जुलाई से 30 जून तक शुरू होता है। 30 जून तक जो होता है उसे फसली वर्ष कहा जाता है, ठीक है, समझ में आया। तो वित्त वर्ष और फसली वर्ष में बहुत बड़ा अंतर है, इसे ध्यान रखिएगा। एक जुलाई से 30 जून तक फसली वर्ष चलता है। पाँच हज़ार रुपये का उत्पादन आप न्यूनतम कर लेते हैं तो आपको जो है ऋण मिल जाएगा। अब ऋण कितने का मिलेगा वह जो है आपके डिपेंड करता है आपकी क्रेडिट कैसी है। क्रेडिट का मतलब क्या होता है, जिस तरीके जैसे आपका खेत है, दस बिस्सा आपके पास खेत है तो आपको दस लाख लोन नहीं दिया जाएगा। ये जो ब्याज लोन दिया जाता है, लोन किसकी वजह से दिया जाता है ध्यान रखिएगा, किस आधार पर दिया जाता है, तो आधार भूमि है। भूमि का आधार क्यों, जैसे तो पाँच हज़ार की प्रोडक्टिविटी है आपको लोन मिल जाएगा, लेकिन वो लोन कितना मिलेगा ये वैल्यू देगी आपके भूमि पर। अब भूमि पर आते हैं, सबसे पहली प्रायोरिटी आपको दी जाएगी कि आपने पाँच हज़ार का प्रोडक्टिविटी कर दिया। दूसरी प्रायोरिटी आपको दी जाएगी कि आपके पास भूमि कितनी है, आपके पास एक बीघा खेत है, दो बीघा खेत है, तीन बीघा खेत है, उस आधार पर आपको लोन जो राशि है वो राशि बढ़ाई जा सकती है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आप, अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि इसका आधार, ऋण का आधार क्या होता है, तो ऋण का आधार पहली प्रायोरिटी प्रोडक्टिविटी पाँच हज़ार की, दूसरी प्रायोरिटी आपको भूमि पर दी जाती है, ठीक है। ये किस वजह से लोन दिया जाता है? आज के वर्तमान के समय में जो बड़े किसान हैं जिनके घर दो, अब नहीं बोलना चाहिए, इस समय इसमें भी धांधली चल रही है। अब जिन्हें ज़रूरत नहीं हो वो भी किसान क्रेडिट कार्ड योजना से लोन ले लेते हैं। लोन लेने के बाद उस पर जो है दूसरा कुछ काम करते हैं, ठीक है, जो कि गलत है। कहीं ना कहीं उसका जो काम होना चाहिए एक गरीब किसान को मिलना चाहिए जो खेती नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन ठीक भी है एक तरीके से, खेती की खेती अगर किसी तरीके से आप कर ले रहे हैं तो आपकी बच्ची की शादी है, आप उसमें थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आपका रुक रहा है तो आप वहाँ से लोन लेकर के कर सकते हैं काम, ठीक है। तो यहाँ पर वजह तो यही है कि खेती के लिए बीज लेना, उर्वरक कीटनाशकों के प्रयोग, खेती की सिंचाई के लिए आपके पास सुविधा संपन्न नहीं है तो जिसके लिए पैसे की आवश्यकता होती है, तो इसी वजह से ये लोन दिया जाता है। लेकिन इस लोन का दुरुपयोग हो रहा है और उस दुरुपयोग को रोकने के लिए प्रशासन, प्रशासनिक टीम अच्छी तरीके से जांच बनानी चाहिए। लेकिन कमेटी बनती है, कमेटी जाती है। आप सभी लोग जानते हैं भारत में किस तरीके से भ्रष्टाचार है। कमेटी गठित होती है, कमेटी कागज में आपके घर पहुंचती है, किसान के घर कागज में केवल पहुंचती है और कागज में ही जांच कर लेती है और कागज में ही पैसा पास हो जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं प्रशासनिक स्तर पे आप भी राजस्व लेखपाल बनेंगे तो आपसे यही उम्मीद मैं करूंगा कि एक अच्छे से ईमानदारी और प्रशासनिक कार्यों को भ्रष्टाचार मुक्त करने का प्रयास करेंगे, जिससे एक स्वच्छ एवं स्वस्थ भारत का निर्माण होगा। अगर आप चाहते हैं स्वस्थ भारत का निर्माण हो तो आप प्रशासनिक पद पर पहुंचने के बाद भ्रष्टाचार मुक्त भारत निर्माण की प्रक्रिया में आप अपना एक सतत सहयोग प्रदान करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं इसकी वैधता कितनी होती है। एक बार आप किसान क्रेडिट कार्ड से लोन ले लेते हैं या किसान क्रेडिट कार्ड आपका बन जाता है, जिसे केसीसी कहा जाता है, इसे कभी-कभी शॉर्ट फॉर्म में पूछा जाए केसीसी, इसकी वैधता जो है तीन वर्ष के लिए होती है। आप जो है तीन वर्ष तक आपकी जो राशि होती है वो बढ़ाई जाएगी। जैसे आपने प्रथम वर्ष पैंतालीस हज़ार रुपये लोन पाया, दूसरे वर्ष आपके पाँच हज़ार रुपये बढ़ाई जाएगी, पाँच पाँच हज़ार रुपये करके बढ़ाया जाएगा जब आप छोटे किसान होते हैं। कुछ लोग बड़े स्तर के होते हैं तो दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये बढ़ जाता है, लेकिन मिनिमम पाँच हज़ार रुपये एक वर्ष में बढ़ाया जाता है। और ये जो आपका किसान क्रेडिट कार्ड योजना होता है, एक बार अगर आप बन जाता है तीन, तीन फसली वर्ष आप लोन ले सकते हैं। उसके बाद फिर वही प्रक्रिया आपको अपनानी पड़ेगी कि आप अपना का, आप अपना खतौनी लेके जाएंगे, देख खसरा लेके जाएंगे, दिखाएंगे, उसके बाद आप बताएंगे कि इतनी इतनी प्रोडक्टिविटी मेरी है, इतना खेत मेरा है, आसानी से किसान क्रेडिट कार्ड पास हो जाता है, ठीक है। प्रारंभ में तीन वर्ष आपको दोबारा दोबारा से कागज नहीं लेके जाना पड़ेगा, लेकिन तीन वर्ष के बाद अगर आप फिर से केसीसी ले, लेना चाहते हैं, माना जाता है कि भाई तीन वर्ष तक अगर सरकार ने आपका सहयोग किया है तो ऐसा आ, सरकार भी उम्मीद करती है कि भैया मैंने किसान को तीन वर्ष तक आ, सहयोग किया है तो तीन वर्ष के बाद किसान जो है इस सक्षम तो हो ही गया होगा कि अपना खेती बाड़ी कर लेगा। लेकिन अब उससे प्रशासनिक टीम को पता ही नहीं है कि किसान जो है पैसवा ले जा करके खेती के लिए नहीं दूसरे के लिए यूज करता है। चलिए वो अलग बात है, तीन वर्ष के लिए माना जाता है तीन वर्ष में किसान जो है खेती करने योग्य हो जाता है। चलिए इसकी ऋण सीमा जो है बढ़ाई जा सकती है। ऋण सीमा का मतलब क्या है, जैसे पैंतालीस हज़ार पहली बार में दिया गया, दूसरी बार में आपको पचास हज़ार दिया जाए, पचपन हज़ार दिया जाए, वो आपके भूमि और आपके क्रेडिट पर निर्भर करता है कि आप जहां से लोन रहे, लोन कहां से मिलता है। मैं आपको बता दूं ये केसीसी बनता कहां से है। एक केसीसी प्रारंभ में जो है ग्रामीण बैंकों से बनाया, बनाना, बनना प्रारंभ हुआ था, ग्रामीण बैंकों से, जो ग्रामीण बैंकों की स्थापना अगर आपसे पूछा जाए, इस चीज़ को ध्यान रखिए, क्वेश्चन कभी पूछा जा सकता है कि ग्रामीण बैंक की स्थापना कब होती है, तो उन्नीस सौ पचहत्तर में होती है। कब होती है? उन्नीस सौ पचहत्तर में। उत्तर प्रदेश में प्रथम ग्रामीण बैंक जो खुलता है वो मुरादाबाद में खुलता है, ठीक है, मुरादाबाद में खुलता है। और उस बैंक का मुरादाबाद में खुलता है, मुरादाबाद एक मंडल भी है और एक डिस्ट्रिक्ट भी है, ठीक है। और उस बैंक का नाम क्या होता है, उस ग्रामीण बैंक का नाम होता है प्राथमा बैंक। क्या नाम होता है? प्राथमा बैंक उसका नाम होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ पचहत्तर में प्रथम ग्रामीण बैंक खोली जाती है मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट में प्राथमा बैंक के नाम से, इसे आप ध्यान रखिएगा, कभी कभार क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और एक जो केसीसी होता था, केसीसी जो है पहले ग्रामीण बैंकों में ही दिया जाता था, लेकिन वर्तमान के समय में सभी बैंक जो है केसीसी दे रही हैं, ठीक है। और इसका भुगतान जो होता है, माना जाता है कि एक फसली वर्ष में किसान कमाई करके हमारा भुगतान कर देगा, लेकिन कभी कभार किसान भी किसी कारणवश उसके घर में कभी कभी समस्याएं हो जाती हैं और 12 महीने में वह जो है नहीं जमा कर पाते हैं अपनी केसीसी, तो 12 महीने के बाद ब्याज लगने लगता है। लेकिन उम्मीद किया जाता है न्यूनतम भुगतान की राशि 12 महीने के अंदर वो जमा कर देंगे, ठीक है। अब एक केसीसी हो गया, केसीसी पर जो है सो क्वेश्चन यहीं से पूछा जाएगा, अट्ठानवे में पाँच हज़ार, यहीं से क्वेश्चन, जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसे मैंने टाइप किया है। और इसमें जो सबसे बड़ा परिवर्तन किया गया उन्नीस सौ दो, दो हज़ार दो और 2003 में इसमें परिवर्तन किया गया, जो जिस किसान को लोन दिया जाता है उसे जो है जीवन बीमा दी गई। अभी जीवन बीमा का होता है, जीवन बीमा दी गई, जीवन बीमा में कुछ पैसा जमा करना पड़ता है, वो प्रीमियम होता है, कितना पैसा आप महीना महीना जमा करिए, ठीक है, पंद्रह रुपये जमा करिए, बारह रुपये जमा करिए, एक सौ बीस रुपये, उस अलग अलग तरीके का प्रीमियम होता है, ठीक है। तो आपको जमा करना पड़ता है तभी आपको जीवन बीमा मिला गया है। ऐसा नहीं है कि पाँच सौ रुपया आपने लगा दिया और आपका जीवन बीमा बन गया। आपकी अपंग होने की स्थिति में आपको पचास लाख का जीवन बीमा तो आपको पचास लाख मिल जाएगा। उस पचास लाख के लिए आपको जो है बैंक का सहयोग करना पड़ेगा, हर महीने आपको प्रीमियम देना पड़ेगा, बारह रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये, जो भी प्रीमियम लगाया जाता है, जितनी राशि आपकी जीवन बीमा की होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना में 2002 और 2003 में एक महत्वपूर्ण बदलाव किया गया। इसमें कहा गया कि अब हर एक किसान की व्यक्तिगत जीवन बीमा बनाया जाएगा, क्योंकि किसान जो है खेती करते करते कभी कभार जो है, कभी कभार किसी किसान साथी की मृत्यु हो जाती है और कभी-कभी ऐसी अनहोनी हो जाती है कि उन्हें जो है पैरालिसिस हो जाता है, लकवा हो जाता है, जिसे हमारे देसीय भाषा में फालिज फालिज कहा जाता है, ठीक है। ऐसी स्थिति होने की दशा में अगर आप केसीसी धारक हैं तो आपको ब्याज मतलब कि प्रीमियम दिया जाता है कि जिससे आप दवाई सुई करा पाए और आने वाले समय में आपका परिवार जो है इस जो आप जो आपके घर में दुख हुआ है उस दुख को सहन करने की क्षमता आए, क्योंकि दुख सहन करने की क्षमता जैसे कोई कमाने वाला व्यक्ति आपके घर में है वो एकाएक गुजर जाता है, तो यही कहा जाता है कि अगर आपकी आर्थिक रूप से सहायता की जाएगी तो आप पारिवारिक रूप से थोड़ा सा आगे निकल जाएंगे, अगर सहायता नहीं होता है तो आप धंसते चले जाएंगे सामाजिक रूप से। तो यही प्रयास किया गया सरकार के द्वारा कि जिस किसान के नाम यह लोन रहेगा किसान क्रेडिट कार्ड योजना के, अगर वो उसकी मृत्यु हो जाती है तो लोन माफ़ भी कर दिया जाता है। और ये जो राशि है पचास हज़ार रुपये, अगर वो जीवन बीमा लिया है तो उसे जो है पचास हज़ार रुपये उसके परिवार को दिया जाता है। और ये जो पच्चीस हज़ार रुपया है, पच्चीस हज़ार रुपया उसके अपंग होने की स्थिति में दिया जाता है। जब उसे फालिज, लकवा, पैरालिसिस मार देता है तब जो है उसे पच्चीस हज़ार रुपया दिया जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ जीवन बीमा की शुरुआत दो हज़ार दो तीन में हुई थी, पचास हज़ार मरने पर मिलता है, पच्चीस हज़ार कम मिलेगा जब वो अपंग हो जाएगा, ठीक है। ऐसी ऐसी कंडीशन शरीर में आ जाए कि वो जो है दोबारा से सुचारू रूप से चलने लायक न बचे, तब उसे अपंग की स्थिति कहा जाता है। चलिए अब जो और महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, मैं एक पीडीएफ के माध्यम से वीडियो जो पीडीएफ वाली वीडियो जाता है उसमें मैं बताऊंगा। इसमें किसान क्रेडिट कार्ड योजना बहुत ही महत्वपूर्ण योजना थी, इस वजह से मैंने बताया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब अंग्रेजों के द्वारा जो हमारे ऊपर जुल्म ढाए गए भूधारण पद्धतियां, उसे भी आप ध्यान रखिएगा। अंग्रेजों के द्वारा हमारे ऊपर तीन प्रकार की बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक है जमींदारी व्यवस्था, एक है महालवाड़ी व्यवस्था और एक है रैयतवाड़ी व्यवस्था। बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपसे पूछा जाएगा कि जमींदारी व्यवस्था की शुरुआत कब हुआ था, जमींदारी व्यवस्था का प्रारंभ किसने किया था। सबसे ज़्यादा तो यही पूछा जाता है किसने किया था, कब हुआ था, इसके बारे में ज़्यादा मतभेद रहते हैं तो कब वाली बात नहीं ज़्यादा पूछा जाता है, लेकिन आपसे क्वेश्चन रिपीटेडली यही पूछा जाए किसने किया था, ठीक है। तो अंग्रेजों के द्वारा जुल्म ढाए, अंग्रेजों के द्वारा कर लेने की स्थिति में हमारे ऊपर जुल्म ढाए गए और जुल्मों की एक कहानी है, जो कहानी जो है तमाम तरीके से हमारे ऊपर लागू करने का प्रयास किया गया। उसी उसी कड़ी में जमींदारी व्यवस्था, महालवाड़ी व्यवस्था और और रैयतवाड़ी व्यवस्था हमारे ऊपर लागू किया गया और किस तरीके से लागू किया गया इसके बारे में कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं उसे आप ध्यान रखिएगा। सबसे पहले बात करता हूँ करता हूँ जमींदारी व्यवस्था की। तो शुरुआत में जब ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे पास हमारे भारत में आई थी तो बंगाल वाला जो क्षेत्र था वह उसका गढ़ हो गया था, ठीक है। तो सबसे पहली जो व्यवस्था प्रारंभ की गई भूमि को कब्जा करने के लिए, भूमि से अधिक ऋण लेने के लिए, वह व्यवस्था प्रारंभ की गई जमींदारी व्यवस्था। इसमें क्या होता था, इसमें जो है पूरा जो आपके गांव का खेत होता था, गांव के खेत जो है बड़े लोगों को दे दिया जाता था। उसमें जो है बहुत बड़े बड़े लोग होते थे, राणा रतन प्रताप सिंह होते थे, राजा राजा दीवान सिंह होते थे, राजा भौकाल सिंह होते थे, ठीक है। ये लोग उस समय के जो है बड़े लोग होते थे, ठीक है। बड़े लोगों का मतलब इनके पास शक्ति होती थी, तन धन बल सबसे मजबूत होते थे, तो इन्हें जो है जमींदार नियुक्त कर दिया जाता था। अब जमींदार की पूरी जो भूमि पर स्वामित्व होता था वो जमींदार साहब का होता था, ठीक है। अब जमींदार जमी खेतों पर, अपने खेतों पर खेती करवाते थे। खेती करवाने के बाद जो लोग खेती करते थे, घसेटू भैया, मोहन भैया, हमारी तरह जो नितिन भैया और आपकी मतलब कि नॉर्मल जो लोग होते थे हम लोगों की तरह, वो उनकी ज़मीन पर खेती करते थे, ठीक है। अब जब लोग खेती करते थे तो खाने के लिए थोड़ा बहुत दे देते थे और दिन भर काम करवाते थे, जिसे बेगारी कहा जाता था, बेगारी करवा लेते थे। और कर कर तो जमींदार को ही देना था, ठीक है। इसमें कर कौन देता था? कर तो जमींदार ही देता था, क्योंकि जो भूमि का स्वामित्व था वो किसके पास था? जमींदार के पास था, ठीक है। इसकी शुरुआत किसने किया था? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरुआत किया था। और यह कब कहां पे हुआ था? तो बंगाल में हुआ था, ठीक है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो ध्यान रखिएगा सत्रह सौ तिरानवे में हुआ था, ठीक है। सत्रह सौ तिरानवे में जमींदारी व्यवस्था की शुरुआत हुई थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस की समय में इसका शुरुआत हुआ था, बंगाल में हुआ था। अभी जो जमींदारी व्यवस्था होती थी दो प्रकार का होता था, एक होता था अस्थायी जमींदारी व्यवस्था, एक होता था अस्थायी जमींदारी व्यवस्था। अब ये समझना जरूरी है, क्वेश्चन नहीं पूछा है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि जमींदारी व्यवस्था किसने शुरू किया था या कब शुरू कब शुरू हुआ था। ये अस्थायी अस्थायी नहीं पूछा जाएगा, लेकिन जानकारी के लिए आप ध्यान रखिएगा, अस्थायी जमींदारी व्यवस्था उसे कहते थे जहां पर लगान फिक्स कर दिया जाता था कि भैया जमींदार साहब आपको इतने परसेंट लगान देना है, ठीक है। लेकिन अस्थायी बंदोबस्त में क्या होता था? अस्थायी बंदोबस्त जहां जहां की जमीन जो है उपजाऊ होती थी वहां अस्थायी बंदोबस्त लागू किया जाता था। इसका मतलब यह है 20 साल के लिए आपको जो है 15 परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट आपको कर देना पड़ेगा। लेकिन 20 साल के बाद जब आपकी जमीन प्रोडक्टिविटी और अच्छी हो जाएगी तब आपको और लोन देना पड़ेगा, ठीक है। तो अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था यही थी, 20 से 40 वर्ष के बाद आपकी कर राशि बढ़ाई जाएगी। अस्थायी बंदोबस्त में हमेशा के लिए आपको जो है उतनी ही कर देना पड़ेगा। समझ में आया? चलिए आगे बात करते हैं महालवाड़ी व्यवस्था। ध्यान से सुनिएगा, महालवाड़ी व्यवस्था में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। महालवाड़ी व्यवस्था में होता क्या था, महालवाड़ी व्यवस्था जो है पूरे गांव से लोन, पूरे गांव से कर लिया जाता था। अब इसमें हुआ क्या, इसमें जो है राणा रतन सिंह से जमीन जो है, राणा दीवान सिंह से, राजा भौकाल सिंह से जमीन ले ली गई। जमीन लेने के बाद यह यह जमीन जो है घसेटू भैया, मोहन भैया, सोहन भैया, दिनेश भैया को दे दिया गया। इन्हें दे दिया गया, कहा गया कि आप खेती करते हैं, आपका भी अधिकार बनता है। अर्थात इसमें जो है जो गरीब किसान थे उन किसानों को भी भूमि स्वामित्व दिया गया। जब इनके पास भूमि स्वामित्व आया, जैसे आपकी अपनी ज़मीन हो जाए आप उसमें और अधिक मेहनत करेंगे, ठीक है। तो इसे महाल का मतलब होता है गांव। इसमें जो है पूरा एक गांव बनाया गया और गांव के प्रत्येक व्यक्ति से कहा गया कि आप प्रत्येक व्यक्ति अपने एक ज़मीन की खेती करेंगे और उस कर के देने के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी। जमींदार अब आपका आ, आ, मतलब कि जमींदार आपके ऊपर अत्याचार नहीं कर पाएगा, जितनी आपकी प्रोडक्टिविटी होगी उसी आधार पे आपको कर देना पड़ेगा। लेकिन कर फिक्स था, आपकी प्रोडक्टिविटी फिक्स नहीं थी। सबसे बड़ी समस्या तो यही थी, जिसे दस किलो पंद्रह किलो एक खेत पर कर लगाया गया, आपकी प्रोडक्टिविटी दस किलो होती है तो आपको पंद्रह किलो कर देना है, हर हाल में देना है। अगर आपका नहीं होता है पाँच किलो देने के लिए आप अपना बैल बेच दीजिए, आप अपनी ज़मीन बेच दीजिए, लेकिन आपको देना देना है पंद्रह किलो, ठीक है। उसके ज़्यादा हो जाता है तब भी पंद्रह किलो दे दीजिए और उसके ऊपर वाला रख लीजिए, लेकिन पंद्रह किलो हर हाल में ही देना है। यही समस्या थी उस समय, यही जुल्म था, ठीक है। तो महालवाड़ी व्यवस्था जो है पूरे गांव से लिया जाता था। अब इसमें गांव का प्रत्येक व्यक्ति एक मुखिया नियुक्त करता था। गांव के मुखिया जी घरे घरे जाए के भैया जोन भाव हो करा दे दे, हम ले के जमा कर देव साहब के लगे, ठीक है। तो गांव के जो मुखिया होते तो मुखिया हर एक घर से कर एकत्रित करते थे, ले जाकर के जमा कर देते थे। महालवाड़ी व्यवस्था की प्रारंभ जो है, अगर आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा, महालवाड़ी व्यवस्था का प्रारंभ प्रारंभ किसने किया था, तो किसने किया था, हाल्ट मैकेंजी ने किया था। कब किया था, अठारह सौ उन्नीस में। और इसकी जो शुरुआत हुई थी मित्रों, महाराष्ट्र प्रांत में हुई थी। कहाँ हुई थी, महाराष्ट्र प्रांत में। मतलब महाराष्ट्र का मतलब इस समझिएगा, मध्य मध्य भारत में, मध्य भारत में इसकी शुरुआत हुई थी। 1819 में हाल्ट मैकेंजी ने सर्वप्रथम इसका प्रयोग किया था। लेकिन कभी कभार पूछा जाता है, क्योंकि आप उत्तर प्रदेश के संदर्भ में पढ़ रहे हैं, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अवध या आगरा के प्रांत में इसका प्रयोग किसने किया था, तो वारेन हेस्टिंग्स ने किया था। किसने किया, लॉर्ड हेस्टिंग्स ने किया था। किसने किया था, लॉर्ड हेस्टिंग्स ने किया था आगरा एवं अवध के क्षेत्रों में, ठीक है। इसकी सर्वप्रथम शुरुआत जो है अठारह सौ उन्नीस में हाल्ट मैकेंजी ने किया था और कहाँ पे किया था, मध्य भारत वाले प्रांत में किया था। उसके बाद वारेन हेस्टिंग्स ने हमारे आगरा एवं अवध के प्रांत, जो हमारा वर्तमान का उत्तर प्रदेश है, उत्तराखंड है और थोड़ा बहुत दिल्ली का पार्ट है, हरियाणा का पार्ट है, इन सब क्षेत्रों में ला, लॉर्ड हेस्टिंग्स ने जो है इसकी शुरुआत किया था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ महालवाड़ी व्यवस्था आपको समझ में आ गई। महाल का मतलब होता है गांव ही होता है, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं रैयतवाड़ी व्यवस्था। भैया रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत किसने किया था, तो ध्यान रखिएगा रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है सत्रह सौ बानवे में इसका प्रथम प्रयोग हुआ था। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि रैयतवाड़ी व्यवस्था कब शुरू हुई थी, तो ध्यान से उत्तर लगाइएगा, सत्रह सौ बानवे में शुरू हुआ था, ठीक है। सत्रह सौ बानवे में रैयतवाड़ी व्यवस्था शुरू हुआ था, लेकिन रैयतवाड़ी व्यवस्था को अच्छी तरीके से लागू करने का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी, अर्थात अच्छी अच्छी तरीके से लागू करने का जो थी सीधा सीधा मतलब कि सीधा सीधा रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू करने का सीधा सीधा रिस्पॉन्स जिसके ऊपर जाता है उसका नाम है थॉमस मुनरो। क्या नाम है? Thomas Munro. क्या नाम है? Thomas Munro. ध्यान रखिएगा, रैयतवाड़ी व्यवस्था शुरुआत कब हुई थी? सत्रह सौ बानवे में। लेकिन सत्रह सौ बानवे में एक छोटा सा प्रयोग मद्रास के एक गांव में किया गया था रैयतवाड़ी व्यवस्था की। लेकिन यह रैयतवाड़ी व्यवस्था अच्छी तरीके से पूरे दक्षिण भारत में लागू हुआ था। और कब हुआ था? तो अठारह सौ बीस में लागू हुआ था। थॉमस मुनरो ने इसे लागू किया था। समझ में आया? रैयतवाड़ी व्यवस्था थॉमस मुनरो ने अठारह सौ बीस में, लेकिन शुरुआत कब हुआ था? अठारह और सत्रह सौ बानवे में प्रथम प्रयोग हुआ था मद्रास के एक छोटे से गांव में। लेकिन इसका जो दक्षिण भारत में पूर्णतः विस्तार हुआ था अठारह सौ बीस में थॉमस मुनरो के बीच हुआ था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं सारी चीजें स्पष्ट हुई हैं। दो चीजें मैंने इसमें बताया, भूधारण पद्धतियां बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है भूधारण पद्धतियां से, और यहाँ से किसान क्रेडिट कार्ड योजना से भी तो क्वेश्चन पूछा ही जाता है। इसे आप नोट कर लीजिएगा। और जो उत्तर प्रदेश की योजनाएं हैं, उत्तर प्रदेश की जो भी चीज़ें हैं उत्तर प्रदेश की, क्योंकि उत्तर प्रदेश के राजस्व लेखपाल आप बनने जा रहे हैं तो उत्तर प्रदेश के ही भूमि, कृषि, ग्रामीण परिवेश, यहीं से क्वेश्चन बनेगा। तो उसे मैं धीरे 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 पीडीएफ कल कल मैं कोशिश करूंगा कि एक पीडीएफ के माध्यम से पचास साठ मिनट में आपको उत्तर प्रदेश की पूरी योजनाएं पढ़ा दी जाए, ठीक है। इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं, आगे से प्रयास करूंगा पीडीएफ वाली वीडियो अच्छे से दिया जाए जिससे आपको और अच्छे से समझ में। बहुत बहुत धन्यवाद।